काशी हिंदू विश्व विद्याले वैदिक विज्ञान के इंद्र भारतिय ग्यान विज्ञान का मूलस्त्रोत वेध हैं ये हमारे रिशियों के अपरोक्ष ग्यान का संग्रे हैं इसके माध्यम से पूरे जीव जगत का आध्यात्मिक एबं आधि भौतिक अभ्यूद्य प् भौतिक सुख सुधाय मिली हैं लेकिन इन विज्ञान जन्य आवश्कारों ने प्रकृति को पूरी तरह असंतुलित किया है जिससे पूरे जीव जगत के सामने एक भयानक खत्रा भी दिखाई दे रहा है ऐसी स्थिथी में हमारे प्राचीन वैदिक रिशियों द्वारा प इस वैदिक विज्ञान केंद्र की स्थापना की आवशक्ता है इसके माध्यम से वैदिक ज्यान जो उपेक्षित सा हो गया है उसका अनुशीलन प्रचार प्रसार तथा वैज्ञानिक आविशकारों में सार्थक प्रियोग करते हुए जीव जगत को समुन्नत बनाने का एक सतत प्रियास है काशी हिंदू विश्व विद्याले के अंतरगत इस केंद्र का प्रथम उद्देश है इस परंपरा का रक्षण व्यविस्थित शिक्षण अनुसंधान तथा प्रकाशन द्वारा संवर्धन प्रचार एवं प्रसार करना वेद और वेदांग के रूप में प्राप्त विपुल वांग में मुखित अह मौखिक परंपरा में सुरक्षित है लिकित रूप में भी हमें विपुल संपदा प्राप्त है ये केंद्र नई पीडी के विद्वानों द्वारा उस परंपरा की प्राप्त चारों वेदों की समस्त उबलब्द शाखाउं का सं शाथ एवं पारंपरिक व्याख्या के अनुशीलन के द्वारा वेद की समुचित व्याख्या प्रस्थुत करने का प्रयत्न करेगा व्यदिक विज्ञान दोनों का समन्वय के साथ इस मन नए भारत के निर्वाण की परिकलपना उनके चिंतन में थी इसी परिकलपना को धे में रखते हुए मन्नी प्रधानमंत्री जी द्वारा उसकी आधारसिला रखी गई व्यदिक विज्ञान के इंद्र आधनिक एवं प्राचीन भारत के मध्य अंतर कारणों की समिक्षा करने के साथ साथ अपने अतीत के भव ज्ञान भंडार को पुना प्रतिष्टित करने और अपने पारंपरिक ज्ञान की दिशा में प्रत्न करेगा प्राचीन वैदिक ज्ञान के अंतर विश्यक अध्यन एवं अनुसंधान के द्वारा हम अपने राष्ट्रिय गवरव को अपनी लुप्त ज्ञान संपदा को पुना प्राप्त कर संपून मानवता के कल्यान के लिए गवरवशालिक ज्ञान परंपरा का प्रयोग कर सकते ह का श्रिलान न्यास माननी प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी द्वारा किया गया श्रापी जी स्वयां कासी में बहा रहे हैं यह मालविया जी की अब उनी का सतना रहा कि एक परिश्ण में प्रांची जित्याओं के साथ साथ आधूरिक्ता की पुड़ाई उनके इसी सपने यानि हमारे बेर्चु को विस्तार ने लिए आज हमेरी सेंटर का वकार्पर हुआ बेर्चिते ज्यानिक से लेकर 21 सथी के विज्ञान और भुविश्य की टेक्माजी के समाधान देने वाले आयां आज यहां जोडे गए हैं बेर्च से लेकर टिमकतां तक को जोड़ा गया है आ जहां एक तरफ वैदिक विज्ञान केंद्र का सिलाने आसुपा है तो दूसरे तरफ अकल इंक्यूबेशन सेंटर की विश्युवाद दी प्रस्तावित वैदिक विज्ञान केंद्र अपने साथ विभागों द्वारा समस्त प्राचीन भरतिय ज्यान को आधुनिक ज्यान के साथ जोड़कर आधुनिक समाज तथा ज्यान विज्ञान के अनुशिलन हेतू मानव संसाधन को प्रस्तोत करने के दिशा में कार्य ये विभाग हैं प्रभाग, संपाधन, अनुवाद, एबं प्रकाशन प्रभाग वैदिक विज्ञान केंद्र के अंतर्गत वैदिक न्यूरोलजिकल लैब वैदिक वेद शाला केंद्रीय कृत प्रियोक्षालाई द्रिश्य श्रव्य प्रियोक्षाला ब्रिहद डिजिटल लाइब्रेरी, नक्षेत्र वाटिका, वैदिक संग्राले, श्रौत एवं स्मार्थ ये गिशाला आधी स्थापित किया जाना है वैद, विश्रकेप, प्रामानिक, प्राची इनतम एवं वैज्यानिक ग्रंथ हैं श्रिष्टी और जीवन से संबंधित जो भी रहस्य है वह इनमें प्रित्पादित हुआ है, बरनित हुआ है आधिनिक विज्ञान जहां पूरी श्रिष्टी और जीवन के मूल में मेटर और इनरजी के रूप में दो तत्वों को बतलाता है वहीं आधिनिक विज्ञान इन दो तत्वों के साथ चेतना शक्ति को भी बतलाता है जिसे हम science of consciousness के रूप में जानते हैं और इस प्रकाल से यह चेतना शक्ति का विज्ञान जो भी विष्व में कालिय हो रहा है आधुनिक विज्ञान के माध्यम से उसके जो side effect हैं उनको नहीं होने देता यही इस वैदिक विज्ञान की सबसे महत्पूर उपलब्धी है हम आधुनिक विज्ञान के जो भी छेत्र हैं चिकिस्सा के कृषियादी के उनको हम साथ लेकर उनमें जो side effect है वो ना हो इसके लिए इस वैदिक विज्ञान केंद्र के माध्यम से प्रयास करेंगे और उसमें सफलता लिद करेंगे इस वैदिक विज्ञान केंद्र का निर्माण केंद्रिये लोक निर्माण विभाग द्वारा किया जाएगा।